जय गुरुदेव जी महाराज। स्वागत है आप सबका हमारे यूट्यूब चैनल में। आशा करते हैं आप सभी लोग गुरुदेव जी की कृपा से स्वस्थ होंगे, अच्छे होंगे।
अगर आप बहुत चिंता का सामना कर रहे हैं, आपका कोई काम नहीं बन रहा है, आप जो भी काम करते हो उसमें असफलता ही मिल रही है, आपका मन बहुत चिंतित है, तो अब आप चिंता ना कीजिए, सब्र कीजिए, धैर्य रखिए। महाराज जी बड़े ही दयालु स्वभाव के व्यक्ति हैं। वो अपने सभी भक्तों को कभी भी निराश होते नहीं देखते हैं। वे हमेशा भक्तों से निरंतर साथ निभाते हैं, चाहे भक्त भले उन्हें भूल जाए। इसलिए अब आप परेशान ना हो, निराश ना हो, महाराज जी पर पूर्ण विश्वास रखें, वह आपका सब कुछ ठीक कर देंगे। अगर आप जीवन में कठिन समस्या का सामना कर रहे हैं, आपके जीवन में परेशानियां ही परेशानियां चल रही हैं, परेशानियां इतनी जटिल हैं कि उसका आपको निवारण कहीं नहीं मिल रहा, भीषण समस्या लगी हुई है, समस्त कार्य में आपको निराशा ही निराशा मिल रही है, आप बहुत परेशान हैं, टेंशन में हैं, आप समझ नहीं पा रहे कि क्या करें और क्या ना करें, इस भीषण चिंताओं से बाहर कैसे निकलें, अपने इन कष्टों का निवारण कैसे किया जाए। तो अब आप चिंतित ना हो, महाराज जी पर पूरा विश्वास करें, उनकी प्रतिदिन नियमित रूप से आराधना करें और उनके नाम का स्मरण करें। संसार के प्रत्येक कठिन से कठिन कार्यों को, जटिल से जटिल समस्याओं को महाराज जी हमेशा सरल बना देते हैं। आपसे अनुरोध है कि इस वीडियो को पूरा देखें। इसमें हम आपको एक ऐसे मंत्र की जानकारी देंगे जिसका स्मरण करने से मन को शांति, एक नई ऊर्जा और एक नई दिशा मिलती है, सभी नकारात्मक शक्तियों से मुक्ति मिलती है और अपनी इच्छा के अनुसार फल मिलता है, अर्थात मनोवांछित फल की मनोकामना पूर्ण होती है। महाराज जी कहा करते थे कि चिंता मूर्ख लोग करते हैं, चिंता करना हमारा काम है ही नहीं। हमारा काम है अपने कार्यों को मन लगाकर अच्छे ढंग से करना। महाराज जी कहते हैं कि हमें अपने काम को कैसे अच्छे ढंग से करना है उस विषय का चिंतन करना चाहिए। अर्थात हम जिस कार्य को शुरू करने वाले हैं या उसको संपन्न करने वाले हैं उस पर चिंतन करना चाहिए। महाराज जी कहा करते थे कि मनुष्य की चिंताओं का कभी अंत नहीं होता है, वह किसी न किसी चिंता में उलझा ही रहता है। अपनी एक चिंता का हल निकालता है और दूसरी चिंता में घिर जाता है।
हमेशा देखा गया है कि मनुष्य अपनी चिंता को, अपनी समस्या को दूसरों के साथ साझा करता है, जिससे कोई हल तो निकलता नहीं है। आप ये नहीं समझ सकते कि आप जिसे अपना समझकर अपना दुख, अपनी चिंता बता रहे हैं, वह आपके दुख को समझने वाला है या नहीं। आप अपना समझकर उसे अपना दुख दर्द व्यक्त कर देते हैं, पर वह आपके दुख को दुख नहीं समझता। वह आपकी मजाक बनाकर आप पर हंसी करता है। इसीलिए महाराज जी कहते थे कि इंसान को अपना दुख और अपनी समस्या कभी किसी के साथ साझा नहीं करनी चाहिए। अपना दुख और अपनी समस्या बताना ही है तो भगवान को बताइए। इस संसार में कोई सुने या ना सुने आपकी बात, लेकिन भगवान जरूर सुनते हैं अपने भक्त की बात। भगवान अपने भक्त की सारी समस्या का निवारण भी करते हैं और उसके जीवन में आगे बढ़ने का मार्ग भी दिखाते हैं। महाराज जी कहते थे कि अगर अपनी जिंदगी अच्छी और कुशल बनानी है तो अच्छा कर्म करो। आपके द्वारा किए गए आज कर्म आपका भविष्य तय करते हैं। आप जैसा काम आज करोगे वैसा ही परिणाम भविष्य में पाओगे। महाराज जी कहते थे कि अगर हमारे कर्म बुरे होंगे तो उसका परिणाम भी बुरा ही होगा। इसके साथ साथ अगर हम किसी का बुरा सोचते हैं या किसी का बुरा करते हैं तो हमें उसी के अनुरूप फल की प्राप्ति होती है। महाराज जी कहते थे कि जीवन में किसी भी प्रकार की विपदा या परेशानी आ जाए, मनुष्य को कभी भी घबराना नहीं चाहिए। आप अपने जीवन में किसी भी कार्य क्षेत्र से जुड़े हुए हैं, वो चाहे आपका व्यवसाय हो या फिर नौकरी, उसमें समस्त कार्य मन लगाकर एकाएक करें। किसी भी कार्य को अंजाम देने से पहले उस पर एक बार चिंतन जरूर करें और उसके बाद सोच समझकर उस कार्य को पूरा करें। उस कार्य को पूरा करने के बाद उसके बारे में फिर चिंता ना करें और अपने समस्त कार्य को भगवान के भरोसे छोड़ दें। महाराज जी कहते थे कि हमें चिंता नहीं बल्कि चिंतन करना चाहिए। यही सबसे बड़ा नियम है इस दुनिया में चिंता मुक्ति का।
इंसान को अपने मन में किसी प्रकार की मंशा बिल्कुल नहीं बनानी चाहिए जिससे मन को किसी प्रकार की ठेस पहुंचे।
अपने मन में मंशा तभी बनाएं जब आपने कोई कार्य किया हो। किसी भी कार्य में सकारात्मक परिणाम तब प्राप्त होते हैं जब आपने कठिन परिश्रम से किया हो। हमेशा नकारात्मक स्थिति से दूर रहिए और ईश्वर पर पूर्ण भरोसा रखिए, आपके समस्त कार्य पूर्ण होंगे। महाराज जी का वह मंत्र जिसका उच्चारण वह स्वयं प्रतिदिन किया करते थे वह है राम राम। जो मनुष्य राम नाम का जाप करता है उसका मन पवित्र होता है। जो लोग राम नाम का स्मरण करते हैं उन्हें सकारात्मक का एहसास होता है और उनका मन शांत रहता है। राम नाम जपने से मनोवांछित फल की प्राप्ति होती है। राम नाम जपने से तन मन निर्मल होते हैं। राम नाम का जाप सब सुखों का आधार है।
अब इसी के साथ वीडियो को समाप्त करते हैं। मिलते हैं अगली नई वीडियो में, तब तक के लिए जय सिया राम।